दोस्तों, पंचम पब्लिशर द्वारा हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए ई बुक यानी pdf notes तैयार किए गए हैं, जो कि आपके आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जैसे SSC, bank, RAILWAY, PSC, POLICE, TEACHER exam के लिए काफ़ी यूजफुल रहेगा। दोस्तों, इस नोट्स में खास विशेषता यह है कि इसमें आपको one liner question, general science के, जनरल अवेयरनेस के, करंट अफेयर्स के मिल जाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों आपको इसमें 10 प्रैक्टिस पेपर मिल जाएंगे जिससे आप सॉल्व कर सकते हैं। और हमारे Online Study Point सब्सक्राइबर के लिए 50% ऑफ चल रहा है, मात्र ₹25 की बुक है। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की क्वेरी के लिए इस नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सपना जो देखोगे तो मुश्किलें लाख आएंगी, मगर वो मंजर खूबसूरत होगा जब कामयाबी शोर मचाएगी। Good morning friends, welcome to Online Study Point. दोस्तों आज है 27 दिसंबर और स्टार्ट करते हैं आज करंट अफेयर्स। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो को लास्ट में आपके लिए 2018 के करंट अफेयर्स के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का रिवीजन कराऊंगा, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहें। चलिए तो फिर स्टार्ट करते हैं आज करंट अफेयर्स। पहला क्वेश्चन है, किसने मोहम्मद रफ़ी पुरस्कार 2018 जीता है? दोस्तों मोहम्मद रफ़ी पुरस्कार 2018 जीता है लक्ष्मीकांत शांताराम कुडालकर ने। ठीक है दोस्तों, दिवंगत संगीतकार लक्ष्मीकांत शांताराम कुडालकर और पार्श्व गायिका उषा टिमोथी को मोहम्मद रफ़ी अवार्ड्स 2018 दिया गया। दोस्तों को बता दें कि लक्ष्मीकांत को Mohammed Rafi life time achievement award दिया गया, जिसमें 1 लाख रुपए एक ट्रॉफी शामिल है, और उषा टिमोथी को पुरस्कार और इक्यावन हज़ार रुपये सम्मानित किया गया। दोस्तों इन पुरस्कारों को एनजीओ स्पंदन आर्ट्स द्वारा स्थापित किया गया था। ठीक है, एनजीओ स्पंदन आर्ट्स द्वारा स्थापित किया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, किस देश ने 2019 में इंटरनेशनल व्हेलिंग कमीशन से बाहर होने की घोषणा की है? तो ये दोस्तों जापान ने। ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, जापान। दोस्तों आपको बता दें कि जापान ने 2019 में इंटरनेशनल व्हेलिंग कमीशन यानी आईडब्ल्यूसी से बाहर होने की घोषणा की है। दोस्तों यह जुलाई 2019 से अपने क्षेत्रीय जल और विशेष आर्थिक क्षेत्र में व्हेल के व्यावसायिक शिकार को फिर से शुरू करेगा। जापान अंटार्कटिक में वैज्ञानिक शोध के लिए व्हेल का शिकार जारी नहीं रख सकेगा। दोस्तों आपको बता दें कि जापान आइसलैंड और नॉर्वे के साथ शामिल हो गया है, जो वाणिज्यिक व्हेल शिकार पर आईडब्ल्यूसी के प्रतिबंध का विरोध करते हैं। जापान की कैपिटल है टोक्यो। जापान के प्राइम मिनिस्टर हैं शिंजो आबे। ठीक है, तो आप याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, किस द्वीप का नाम नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप रखा जाएगा? दोस्तों ये रखा जाएगा रॉस द्वीप का नाम नेताजी सुभाष चंद्र बोस। देखिए दोस्तों, भारत सरकार ने अंडमान और निकोबार द्वीप में तीनों द्वीप का नाम बदलने का फैसला किया है। ठीक है, तो सरकार ने दोस्तों नेताजी सुभाष चंद्र बोस को श्रद्धांजलि के रूप में रॉस द्वीप का नाम बदलकर सुभाष चंद्र, सुभाष चंद्र बोस द्वीप और नील द्वीप, नील द्वीप का जो है नाम इसमें बदलकर शहीद द्वीप और हैवलाक द्वीप का नाम बदलकर स्वराज द्वीप रखने का फैसला किया है। ठीक है, और दोस्तों आपको बता दें सुभाष चंद्र बोस जी ने 30 दिसंबर 1943 में पोर्ट ब्लेयर में राष्ट्रीय ध्वज फहराया था। तो ये आपको याद रखना है कि इस द्वीप का नाम नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप रखा जाएगा, रॉस द्वीप का। और जबकि नील द्वीप का नाम क्या हो जाएगा, शहीद द्वीप। और इसके अलावा हैवलॉक द्वीप का नाम क्या हो जाएगा? स्वराज द्वीप, ठीक है। हैवलॉक द्वीप का नाम हो जाएगा स्वराज द्वीप। तो ये आपको तीनों याद रखना है। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक जरूर करें। इस वीडियो में टारगेट लाइक सात सौ बीस हज़ार का, तो फटाफट वीडियो लाइक करके अपना प्यार सपोर्ट जरूर दिखाएं। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में करंट अफेयर्स वीडियोस मिलती रहे। हाल ही में नीरेंद्र नाथ चक्रवर्ती का निधन हो गया, वह एक प्रसिद्ध क्या थे? तो वह एक प्रसिद्ध दोस्तों कवि थे, यानी कि ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। देखिए दोस्तों वयोवृद्ध बंगाली कवि नीरेंद्र नाथ चक्रवर्ती का 25 दिसंबर को निधन हो गया। दोस्तों आपको बता दें कविताओं के साथ साथ नरेंद्र नाथ चक्रवर्ती अपनी लघु कथाओं और उपन्यासों के लिए फेमस थे। उन्होंने दोस्तों अपनी काव्य पुस्तक उलंगो राजा यानी नग्न राजा के लिए आलोचनात्मकता प्रशंसा प्राप्त की थी। आपको बता दें कि दोस्तों उन्होंने उलंगो राजा के लिए प्रतिष्ठित साहित्य अकादमी पुरस्कार भी जीता था, ठीक है। तो नीरेंद्र नाथ चक्रवर्ती का निधन हो गया, वह क्या थे? प्रसिद्ध कवि थे। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों आज का, किसे टाटा कॉफ़ी के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है? दोस्तों टाटा कॉफ़ी के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है चाको पुरैकल थॉमस को, ठीक है, यानी कि ऑप्शन डी इसका राइट हो जाएगा, चाको पुरैकल थॉमस। दोस्तों वह वर्तमान में टाटा कॉफ़ी के कार्यकारी निदेशक और उप सीईओ हैं। और दोस्तों वह संजीव सरीन से पदभार ग्रहण करेंगे जिनका कार्यकाल इकतीस मार्च दो हज़ार उन्नीस को समाप्त हो रहा है। इसके अलावा टाटा कॉफ़ी में शामिल होने से पहले वह केरल के मुन्नार में कन्नन देवान हिल्स प्लांटेशन कंपनी के प्रबंध निदेशक थे, ठीक है। तो टाटा कॉफ़ी के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी को किसे नियुक्त किया गया है? चाको पुरैकल थॉमस। तो ये आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हरियाणा सरकार ने डिजिटल हरियाणा डिजिटल हरियाणा पहल के तहत कितनी योजनाएं शुरू की हैं? तो दोस्तों हरियाणा गवर्नमेंट ने 25 दिसंबर 2018 को डिजिटल हरियाणा पहल के तहत चार सौ पचासी योजनाएं शुरू की, यानी कि ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों हरियाणा भारत का पहला राज्य बन गया है जहां ग्रामीण क्षेत्रों में 4000 अटल सेवा केंद्र, 22 जिला मुख्यालय पर उपमंडल स्तर पर इक्यावन और तहसील स्तर पर 20 अंत्योदय सरल केंद्र शुरू किए गए हैं और एक toll free Antyodaya helpline number का भी उद्घाटन किया गया है। तो हरियाणा गवर्नमेंट ने डिजिटल हरियाणा पहल के तहत कितनी योजनाएं शुरू की हैं? 485। किस राज्य सरकार ने 25 दिसंबर 2018 को राज्य में अटल बिहारी वाजपेयी इंटरनेशनल स्कूल शुरू किए हैं? दोस्तों महाराष्ट्र सरकार ने 25 दिसंबर 2018 को मुंबई में अटल बिहारी वाजपेयी इंटरनेशनल स्कूल शुरू किए हैं, यानी कि इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, महाराष्ट्र। दोस्तों स्कूल जो नवगठित महाराष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा बोर्ड से संबंध है, इसका उद्देश्य क्या है? नागरिक निकायों, आदिवासी विकास विभाग, सामाजिक न्याय विभाग और शिक्षा विभाग द्वारा संचालित सौ स्कूलों में अंतर्राष्ट्रीय पाठ्यक्रम शुरू करना, ठीक है। तो किस राज्य सरकार ने 25 दिसंबर को राज्य में अटल बिहारी वाजपेयी इंटरनेशनल स्कूल शुरू किए हैं? महाराष्ट्र सरकार ने। और दोस्तों भारत में प्रतिवर्ष राष्ट्रीय सुशासन दिवस का मनाया जाता है 25 दिसंबर को पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी की जयंती के अवसर पर 25 दिसंबर को गुड गवर्नेंस डे के रूप में मनाया जाता है, ठीक है, पारदर्शिता और जवाबदेहिता को प्रदर्शित करने के लिए, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
मध्य प्रदेश सरकार द्वारा 2018 के लिए तानसेन सम्मान से किसे सम्मानित किया गया? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों मध्य प्रदेश गवर्नमेंट द्वारा सितार वादक मंजू मेहता को मध्य प्रदेश सरकार ने 2018 के लिए तानसेन सम्मान से सम्मानित किया, यानी कि ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। याद रखिएगा सितार वादक हैं। यह पुरस्कार संगीत संगीत के क्षेत्र में उनके योगदान के लिए दिया गया था। दोस्तों इसमें उन्हें दो लाख रुपए का नगद पुरस्कार और स्मृति चिन्ह दिया गया। 25 दिसंबर 2018 को तानसेन संगीत समारोह उद्घाटन समारोह उन्हें यह पुरस्कार प्रदान किया गया। ठीक है, तो ये किसको दिया गया है? सितार वादक मंजू मेहता को तानसेन सम्मान एमपी गवर्नमेंट से सम्मानित किया गया है। ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत के मुख्य मुक्केबाजी कोच के रूप में किसने पदभार संभाला है? तो ये संभाला दोस्तों सी ए कुटप्पा ने। ठीक है, ऑप्शन ए। ठीक है, भारत के मुख्य मुक्केबाजी कोच के रूप में उन्होंने पदभार संभाला है। उन्होंने अनुभवी कोच एस आर सिंह से पदभार ग्रहण किया, जो अब सेवानिवृत्त हो चुके हैं। ठीक है, एस आर सिंह से। उनका पहला बड़ा कार्य जनवरी 2019 में गुवाहाटी में होने वाले इंडिया ओपन का दूसरा संस्करण होगा। ठीक है, तो ये आप याद रखना है। भारत के मुख्य मुक्केबाजी कोच के रूप में सी ए कुटप्पा ने पदभार संभाल लिया है। अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर। मैंने क्वेश्चन क्या पूछा था, कौन साइकिल से दुनिया का चक्कर लगाने वाली सबसे तेज एशियाई बन गई? तो भारत की वेदांगी कुलकर्णी। लगभग सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था और काफ़ी डिटेल में लिखा था, क्योंकि आप लोग रेगुलर वीडियोस देखते हैं। अब देख लेते हैं आज का सवाल क्या हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है। भारत के सबसे लंबी रेल सह सड़क पुल बोगीबिल पुल का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है? तो भारत के सबसे लंबी रेल सह सड़क रेल सह सड़क पुल बोगीबिल पुल का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और साथ ही साथ आप पूरे डिटेल के साथ लिखेंगे, ठीक है, तो आप जरूर लिखिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट करेंगे। अब दोस्तों मैं आपको कुछ 2018 करेन्ट अफेयर्स के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का रिवीजन करा देता हूँ फटाफट, तो आप ध्यान से सुनिए। पहला क्वेश्चन हमारा, किस भारतीय पूर्व सलामी बल्लेबाज ने दिसंबर 2018 में क्रिकेट के सभी प्रारूपों से सेवानिवृत्ति की घोषणा कर दी है? दोस्तों गौतम गंभीर भारतीय पूर्व सलामी बल्लेबाज, इन्होंने 4 दिसंबर को क्रिकेट क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास की घोषणा कर दी है। ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा। फिर हमारा अगला जो क्वेश्चन है, ब्लू वाटर अहॉय नामक पुस्तक किसने लिखी है? दोस्तों ब्लू वाटर अहॉय नामक बुक लिखी है अनूप सिंह ने। दोस्तों इसमें बता दें कि एडमिरल सुनील लांबा ने हाल ही में ब्लू वाटर अहाय नामक पुस्तक जारी की। इस पुस्तक में दोस्तों 2001 से 2010 तक का भारतीय नौसेना का इतिहास शामिल किया गया है और यह पुस्तक सेवानिवृत्त वाइस एडमिरल अनूप सिंह ने लिखा है इसको। ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा। इसके अलावा हमारा अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय शटलर ने टाटा ओपन बैडमिंटन चैंपियनशिप 2018 में पुरुष वर्ग का खिताब जीता है? तो ये पुरुष वर्ग खिताब जीता तो लक्ष्य सेन ने। ठीक है, भारत के बैडमिंटन खिलाड़ी लक्ष्य सेन ने थाईलैंड के कुनलावत को हराकर टाटा ओपन इंटरनेशनल चैलेंज खिताब अपने नाम कर लिया है और यह उनका पहला इंटरनेशनल चैलेंज खिताब है। ठीक है, तो याद रखिएगा।
टाटा ओपन बैडमिंटन चैंपियनशिप दो अठारह पुरुष वर्ग खिताब लक्ष्य सेन ने जीता है। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है हमारा, पुणे इंटरनेशनल मैराथन मैराथन दो अठारह किसने जीता है? तो पुणे इंटरनेशनल मैराथन दो हज़ार अठारह जीता है अटल भीम डेबेबे, इथोपिया के हैं ये अटल भीम देबेबे। ठीक है दोस्तों, अगला जो क्वेश्चन मैं आपको बताने जा रहा हूँ बहुत ध्यान से सुनिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। 2019 में होने वाले भारत के गणतंत्र दिवस समारोह के लिए कौन से देश के राष्ट्रपति मुख्य अतिथि होंगे? तो यह दोस्तों दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति सिरिल रामाफोसा, इनका नाम याद रखिएगा सिरिल रामाफोसा। ठीक है, गणतंत्र दिवस समारोह 2019 में भारत के लिए चीफ गेस्ट यही होंगे साउथ अफ्रीका के राष्ट्रपति सिरिल रामाफोसा। ठीक है, ये आप याद रखिएगा। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से विश्व शतरंज शीर्षक दो अठारह किसने जीता है? तो विश्व शतरंज शीर्षक दो अठारह जीत लिया दोस्तों मैग्नस कार्लसन ने। विश्व नंबर एक मैग्नस कार्लसन ने एक बार फिर वर्ल्ड चैंपियन बनने का गौरव हासिल किया। उन्होंने अमेरिकी खिलाड़ी फाबियानो कारुआना को हराया है। तो विश्व शतरंज शीर्षक दो अठारह किसने जीता है? मैग्नस कार्लसन ने। ठीक है, अमेरिका के हैं ये, तो आप याद रखिएगा। ये था दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट करेन्ट अफेयर्स क्वेश्चन। इसी तरह मैं डेली आपके लिए लेकर आता हूँ, तो आप डेली मॉर्निंग में करेन्ट अफेयर्स के लिए वीडियो जरूर देखा करें पंद्रह मिनट का समय निकाल कर। यदि वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को शेयर करें और प्लीज़ कमेंट जरूर करिएगा। और दोस्तों प्लीज़ वीडियो लाइक और शेयर जरूर करें। ठीक है, तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।